Welcome students. तो आज हमारा topology में लेक्चर नंबर फाइव है और हम आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टोपोलॉजीज पढ़ने वाले हैं। जो ये टोपोलॉजीज़ हैं, जब हम आगे काउंटर एग्जांपल्स की बात करते हैं तो उसमें बहुत काम आती हैं। ओके, तो देखिए इसमें क्या है कि जो अब हम जितने भी टोपोलॉजीज़ करेंगे वो स्टैंडर्ड टोपोलॉजीज़ हैं कि अगर हम कोई भी एक आर्बिट्रेरी सेट लें, उस सेट पर हम ये सभी की सभी जो टोपोलॉजीज़ हैं वो डिफाइन कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं indiscrete topology की। देखिए मान लेते हैं कि अगर हमारे पास x कोई भी एक हमारे पास नॉन एम्प्टी सबसेट है, ओके, तो हम एक topology डिफाइन करते हैं, उसमें हम सिर्फ और सिर्फ एक एम्प्टी सेट लेंगे और ये खुद जो सेट होता है x, सिर्फ यही दो लेंगे, तो ये क्या डिफाइन कर देगी हमारे पास, एक topology डिफाइन कर देगी ऑन x। Okay, तो उसे हम बोलते हैं indiscrete topology. और जो हमारे पास ये पेयर होगा उसे हम कहेंगे कि ये हमारे पास क्या है, एक indiscrete topologicalspace. Okay, for example जैसे हम एक कोई भी आर्बिट्रेरी सेट है वो डिफाइन कर लें, वन टू थ्री फोर, इसके पास फाइव एलिमेंट्स हैं। तो अगर हम एक कलेक्शन लेते हैं जिसमें एक तो एम्प्टी सेट हो सिर्फ और सिर्फ और ख़ुद एक सिर्फ एक्स हो, तो ये एक बन जाएगी हमारे पास उस सेट के ऊपर एक indiscrete topology. फर्दर एग्जांपल हम लेते हैं एक्स, हम सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स ले सकते हैं, सेट ऑफ रैशनल नंबर्स ले सकते हैं, सेट ऑफ रियल नंबर्स ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। और उसके ऊपर अगर हम ये डिफाइन करते हैं दैट इज़, ठीक है, तो ये क्या बनने वाली है, उसके ऊपर एक indiscrete topology है। ओके, जो indiscrete topology है, जब आगे हम फर्दर प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे टोपोलॉजिकल स्पेसिस में, उसमें काउंटर एग्जांपल्स देने में बहुत काम आती है। ओके, तो उसके बाद बात करते हैं हम discrete topology. Discrete topology में देखिए सबसे पहले फिर से हम क्या करेंगे कि x हमारे पास कोई एक नॉन एम्प्टी सेट है और हम लेट करते हैं कि जो p ऑफ x है वो हमारे पास क्या है, इसका पावर सेट है, means that a collection of all subsets of x। तो अगर हम एक topology डिफाइन करते हैं उसमें हम क्या करते हैं, वो सारे के सारे सबसेट्स ले लेते हैं हम एक्स के। दैट इज़ जितने भी हमारे पास आ, ये पावर सेट है, पूरा का पूरा पावर सेट जो है हमने वो कलेक्शन कर ली उनकी, ठीक है। दैट इज़ टाउ हमारा सेट क्या होगा, पूरा का पूरा उसका पावर सेट बन जाएगा। तो ये क्या बन जाएगी हमारे पास उसके लिए एक discrete topology. अब चेक करते हैं क्या ये topology की प्रॉपर्टीज़ हमारी सेटिस्फाई कर रहा है। तो देखिए सबसे पहले इस पावर सेट में हमारे पास एम्प्टी सेट भी प्रेजेंट होता है, दैट इज़ ये हमारे पास बिलोंग कर रहा है, और ख़ुद एक्स है वो भी एक सबसेट होता है, वो भी हमारे पास इसमें जो है वो बिलोंग करेगा। और अब हम क्या करते हैं, एक कोई भी आर्बिट्रेरी कलेक्शन ले लेते हैं इस टाउ में से। ओके, जब हम इनकी यूनियन करेंगे, ठीक है, देखिए ये हमारे पास एक सबसेट है और उन सबसेट्स की यूनियन करेंगे तो ये भी तो हमारे पास क्या होगा, एक ना एक एक्स का सबसेट ही होगा। और हमने सभी के सभी सबसेट्स जो हैं हमारे इस टाउ में लिख लिए हैं, तो इट मीन्स जो हमारे पास ये यूनियन होगी वो भी हमारी टाउ में बिलोंग करेंगी। ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी कि अगर हम कोई भी ए वन और ए टू दो मेंबर्स लेते हैं हमारे टाउ में से, इट मीन्स वो क्या होंगे हमारे पास, सबसेट होंगे एक्स के। ओके, अब हम इन दोनों की अगर यूनियन कर रहे हैं, सॉरी इंटरसेक्शन करेंगे जब हम, तो इंटरसेक्शन करने के बाद भी तो ये हमारे पास सबसेट ही होगा, सॉरी यहाँ पर ये बिलोंग करेगा, ठीक है, जो इंटरसेक्शन करने के बाद आएगा वो भी हमारे पास इस कलेक्शन में बिलोंग करेगा। इट मीन्स जो इंटरसेक्शन है हमारी वो भी बिलोंग कर जाएगी हमारी टाउ में। ओके, तो हमने देखा discrete topology में एम्प्टी सेट पूरा का पूरा सेट, अगर तो ये ओपन सेट्स हैं हमारे पास, अगर हम कोई भी आर्बिट्रेरी कलेक्शन लेंगे उनके यूनियन करेंगे वो भी ओपन बन रही है, इंटरसेक्शन दो सेट्स की करेंगे वो भी हमारे पास ओपन बन रही है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि यह अब जो डिस्क्रीट जो हमने ये कलेक्शन डिफाइन किया है वो हमारे पास क्या बनेगी, एक discrete topology है वो बनने वाली है। ओके, अब आ, इसकी हेल्प से हम कोई भी सेट हो नॉन एम्प्टी उसके ऊपर हम टोपोलॉजीज डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आप कहें कि आ, कोई भी अगर हम एक फाइनाइट सेट ले लें वन टू थ्री, ठीक है, तो जो हमारे पास ये सेट बना है तो इसमें हम क्या रखेंगे, जितने भी हमारे पास इसके सबसेट्स बन रहे हैं, ठीक है, वो सारे के सारे हम इसमें कलेक्ट कर लेंगे।
ठीक है, इसमें कौन कौन से होंगे हमारे पास? सिंगलटन सेट वन होगा, सिंगलटन सेट टू होगा, सिंगलटन सेट थ्री होगा, इसके बाद वन कॉमा टू होगा, इसके बाद वन कॉमा थ्री होगा, इसके बाद हमारे पास टू कॉमा थ्री होगा और लास्ट में हमारे पास पूरा का पूरा सेट है वो हमने लिया हुआ है। ठीक है, तो टोटल हमारे पास कितने एलिमेंट्स होंगे? एट एलिमेंट्स होंगे। ये हमारे पास क्या बनेगी? एक discrete topology बनेगी। ओके, तो आपको discrete topology और indiscrete topology है ये हमेशा माइंड में रखनी है जब भी हम आगे कोई भी रिजल्ट।